कैसा भी आदमी हो, गरीब हो या अमीर हो, बड़ा सुविधाओं से पला हो, खूब सुविधाएं हो, किसी चीज की कमी ना हो, वो व्यक्ति भी सुविधा की सब चीजें छोड़ेगा तब चैन से सो पाएगा। सब त्यागेगा तब चैन की नींद ले पाएगा और अगले दिन कुछ काम करने की शक्ति जुटा पाएगा। जब नींद में सब छोड़ते हैं तो शक्ति मिलती है, तो जागृत में भीतर से सब छोड़ दें तो हम साधकों को कितनी शक्ति मिल सकती है। नींद में थोड़ी देर के लिए छोड़ते हैं, जागृत में कोई भी घर परिवार संपत्ति ये छोड़ना नहीं है, भीतर से उस पर से मेरापन छोड़ देना है। नहीं तो फिर दादू दीनदयाल के अनुसार तिल तिल का अपराधी तेरा, रति रति का चोर, पल पल का मैं गुनही तेरा, अवगुण बख्शो मोर। दादू दीनदयाल ने कहा, ईश्वर तू मुझे माफ कर, मैं तो चोर हूं, चोर, तेरी चीजों को अपनी मान बैठा हूं, और पल पल जो भक्ति में सार्थक करना चाहिए वो मैं गंवा रहा हूं, मैं हर पल का तेरा गुनहगार हूं। तो हम लोग यहाँ निरपेक्ष सुख पाते हैं। जब यहाँ से जाएं तो घर पे भी रोज थोड़ी देर इस प्रकार बैठा जाए, दृढ़ धारणा करके कि मानो हम गुरुदेव के चरणों में ही बैठे हैं, चुपचाप बैठे, निरपेक्षम मुनिम शांतम। दूध बर्तन में रखा है, बर्तन को हिलाएंगे तो दूध भी हिलेगा, शरीर ज्यादा हिलेगा डुलेगा तो मन भी चंचल रहेगा। तो घर पे जब बैठे हों तो पूरी स्थिरता और अपने गुरु से तादाद में साधा जाए, प्रयत्नपूर्वक मन की आंखों के आगे सदगुरु के सिवाय और कोई ना आए। आप देखना भक्ति का प्रवाह बहने लगेगा। देखो, ब्रह्म का बोध होने से, परमात्मा का बोध होने से क्षुद्र अहम मिट जाता है। ठीक है, अब जब अहम मिटा तो ब्रह्म को जानने वाला तो रहा नहीं, केवल ब्रह्म ही रहा। हाँ? जीव गया शिव को पाया, जान लिया हूं शांत निरंजन, ये जो हम पढ़ते हैं।
तो ब्रह्म को जानने वाला रहा नहीं तो ब्रह्म ही रहे, तो गुरु साक्षात परब्रह्म। तो ऐसे गुरु से जो शिष्य तादात्म्य साधने में सफल होगा, स्वाभाविक उसका भी क्षुद्र में खोता जाएगा और सदगुरु रहेंगे। ये मैंने कोई, ये मैंने साध लिया है इसलिए नहीं कह रहा हूं, ये मैं भी साधना चाहता हूं। मैं, हम विचार विनिमय कर रहे हैं आपस में कि ऐसे ढंग से हम आगे बढ़े मिलकर। समगच्छध्वम संवदध्वम सहनावतु सहनौ भुनक्तु सहवीर्यम करवावहै। तेजस्विना, हम सब तेजस्वी हों। वधीतमस्तु मां विद्विषावहै, हम किसी से द्वेष न करें, उपेक्षा कर देंगे, हमारे लिए है ही नहीं अमुक व्यक्ति जो गलत है, द्वेष नहीं उपेक्षा। जो मैत्री करुणा मुदिता उपेक्षा की बातें आई अपने कल्याण के लिए, तो ऐसे अपने गुरु से तादात्म्य साधें। देखो तुलसीकृत रामायण में एक बात आई, सुनहु भरत, वशिष्ठ जी कहते हैं, भावी प्रबल, मनुष्य का भावी प्रबल है। विलखी कहे मुनिनाथ, इंसान का भावी, उसका प्रारब्ध प्रबल होता है। इसलिए जीवन में कई बार कुछ कष्टों का सामना करना ही पड़ता है। जैसे मीरा जैसी मीरा को करना पड़ा, शबरी को करना पड़ा, स्वामी विवेकानंद को कितना करना पड़ा, कितने गरीबी में दिन बिताए उन्होंने। अब उनकी जय जयकार दुनिया में हो रही है। तो ये जो होता है, सुनहु भरत भावी प्रबल, कितनी बड़ी धरती है और कितने लोग रहते हैं उस धरती पर, देश में विदेशों में, कितनी बड़ी धरती, ये पूरी पृथ्वी आकाशीय सौरमंडल का एक हिस्सा है। बोलो, और आकाशीय सौरमंडल के दूसरे ग्रहों नक्षत्रों से ये पृथ्वी, हमारी पूरी पूरी, पूरी पृथ्वी प्रभावित होती है। तो पृथ्वी पर रहने वाला भी तो हो सकता है। हानि लाभ, जीवन मरण, यश अपयश विधि हाथ। हानि समझो किसी को हानि हो गई तो वो अपने को कोसे नहीं। व्यापारी को व्यापार में घाटा हो गया तो व्यापारी लोग कोसते हमारा भाग्य खराब है, ला भाई जन्म पत्री ला, किसी पंडित को दिखा के लाऊं।
कोसना नहीं है भाग्य को। हानि हो गई तो सोचो ना, कोई मेरी इच्छा थोड़ी थी व्यापार में घाटा हो, कर्जा हो, न पत्नी की इच्छा थी, न बच्चों की इच्छा थी कि हमको व्यापार में घाटा हो, फिर भी हो गया। चलो, तुलसीकृत रामायण का वचन है, हानि ईश्वर के हाथ में है, पर हानि होने पर भी हार न मानना ये मेरे हाथ में है। ये हम सबके हाथ में, मेरे हाथ मतलब हमारे हाथ में। साधना कर रहे हैं और मन नहीं लग रहा है, बहुत वर्षों से जप कर रहे हैं, गहरा ध्यान नहीं लगा है, तो हार न मानना ये हमारे हाथ में है। अरे कोई बात नहीं, करते रहेंगे। एमबीबीएस की डिग्री पाने के लिए 19 साल लग जाते हैं, तो हमने अगर 19 साल क्या 50 साल तक भी जप किया, फिर भी अगर ध्यान में गहराई नहीं आई तो कोई बात नहीं, जप तो हो ही गया, कमाई तो हमारी हो गई, परमार्थिक पूंजी का संग्रह हमारा हो गया। मेरा ध्यान लगे लगे लगे, नहीं लगना तो लग, नहीं लगना तो जय सिया राम। मैं खाली मेरे गुरु से तादाद में साध लूं, ब्रह्म से तादाद में साधने वाले का भी जीवपना छूटेगा, शुद्ध अहम मिटेगा, शुद्ध मैं जगेगा। जही के जही पर सत्य सनेहु, सो तही मिलही न कछु संदेहु। तो हानि उसके हाथ में है, लाभ उसके हाथ में है कि भाई फायदा हो जाए, कुछ आरोग्य का लाभ, आर्थिक लाभ, है ना, पारिवारिक लाभ, समाज में कुछ लाभ, ऐसा उसके हाथ में है। परंतु जीवन में शुभ करते रहना ये हमारे हाथ में है। ठीक बात है। और शुभ करते रहेंगे तो शुभ ही सच्चा लाभ भी तो है, क्योंकि शुभ का फल अशुभ क्यों होगा? पांडव शुभ करते रहे, थोड़े समय के लिए उनको परेशानी भले आई, परंतु परिणाम क्या आया? लाभ भले थोड़े समय के लिए दुर्योधन को लग रहा था मेरे को हो गया। बारह साल के लिए पांडव गए वनवास में, तेरहवां साल अज्ञातवास में, और अज्ञातवास में हम इनको पकड़ लेंगे, और अज्ञातवास में अगर पकड़े गए तो बारह साल फिर वनवास। जो दुर्योधन को लग रहा था लाभ हुआ, पर पांडव शुभ कर रहे थे। वन में भी सूर्य भगवान की उपासना की, अयोध्या में ऋषि के आश्रम में सत्संग के लिए जाते थे, शुभ चालू रखा तो शुभ की छाया में लाभ कितना बढ़िया आया। भगवत गीता में एक सौ चौंसठ बार अर्जुन का नाम आता है, एक सौ चौंसठ बार अलग अलग संबोधन श्री कृष्ण ने दिए हैं।
तो शुभ हम कर सकते हैं। जैसे आप लोग अपने अपने घरों से आए यात्रा करके, कोई विदेश से भी आए, तो ये शुभ किया ना, और अभी भी शुभ हो रहा है। और घर पे भी आप लोग नियम करते हैं, आगे करते रहेंगे। शुभ हमारे हाथ में हम कर रहे हैं और इससे ईश्वर हम पर राजी भी हैं। ईश्वर की, ईश्वर हम पर राजी है, उसका प्रमाण, ये सबसे बड़ा प्रमाण ये है, अब मोहे भाव भरोसा हनुमंता, बिन हरि कृपा मिले नहीं संता। ईश्वर राजी हैं तभी तो ईश्वर ने हमको यहाँ पहुँचाया। मेरे पर ईश्वर राजी से तभी तो बापूजी के चरणों में पहुंचाया। और जब मैं आया था तब मेरे लिए आज का दिन भविष्य में था। मेरा वर्तमान बापू के चरणों में ठीक हुआ तो भविष्य आज अच्छा हुआ ना। और आज भी बापूजी के चरणों में मैं जितना दृढ़ता से रहूंगा, मेरी जितनी गुरु में निष्ठा होगी, उतना मेरा भविष्य और बढ़िया होगा। तो शुभ हमारे हाथ में है, लाभ भले ईश्वर के हाथ में हो, शुभ हम करें, जो हमारे हाथ में वो हम क्यों ना करें। जीवन ईश्वर के हाथ में है, जीवन ईश्वर की देन है। कबहुक करी करुणा नर देही, देत ईश बिन हेतु सनेही। जीवन ईश्वर के हाथ में है, पर जीवन को दुखमय ढंग से जीना कि सुखपूर्वक जीना, ये हमारे हाथ में है, है ना। ये जीवन ईश्वर की देन है, पर कैसे जीना ये स्वतंत्रता हमारे पास है। परेशानी पूर्वक भी जी सकते हैं और प्रसन्नता पूर्वक भी जी सकते हैं। अहोभाव से भी जी सकते हैं और अहम भाव से भी जी सकते हैं। शिकायत भरे चित्त से भी जीवन जी सकते हैं और आनंदित उल्सित होकर भी जीवन जी सकते हैं। क्या करें, मेरा भाग्य खराब है, मेरा भाग्य ऐसा है कि पैसा ही नहीं लिखा। नहीं नहीं, कोई बात नहीं, मेरा भाग्य कितना बढ़िया कि मुझे सत्संग मिल गया। जिस सत्संग के लिए भीष्म पितामह ने वर्षों तक गंगा के पानी में कमर तक खड़े होकर तप किया था कि मुझे किसी आत्मज्ञानी संत का सत्संग मिल जाए, हमने तो कभी किसी नदी के पानी में खड़े होकर कितने घंटे तप किया बताओ आप मेरे को। मैंने तो नहीं किया, आपने किया हो तो बताओ। मैंने तो कभी नदी के पानी में खड़े होकर तप नहीं किया, आपने अगर किया हो तो बहुत अच्छी बात है। भीष्म पितामह ने किया था कि मेरे को सत्संग मिल जाए। योग वशिष्ठ में गादी ब्राह्मण की कथा आती है, उनको कितने कष्ट सहने पड़े तब आत्मज्ञानी गुरु का सत्संग मिला। और हमको सहज में मिलता है, पर कई बार सहज में कोई चीज़ मिलती है तो नासमझ आदमी कदर नहीं करता। जैसे नेट पर सत्संग तो कई मीडिया वाले भी सुनते हैं, पर वो क्या अर्थ का अनर्थ कर देते हैं।
क्योंकि उनकी नज़र ईश्वर पर नहीं है, उनका उद्देश्य ईश्वर नहीं है, उनका उद्देश्य पैसा है और पैसे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, कितनी भी नीचाई तक गिर सकते हैं। आप एक बात बताओ, आखिर ये ये लोग देते क्या हैं समाज को? ये हो गया, फलानी जगह डाका पड़ गया, फलानी जगह मर्डर हो गया, फलानी जगह आदमी इतना रुपया लूट के ले गए, मिलता क्या है? मुझे इसलिए गुजरात के स्वामीनारायण संप्रदाय के प्रमुख स्वामी की बात बहुत अच्छी लगी। वे अपने शिष्यों को कहते हैं कि न्यूज़ चैनल देखा ही मत करो और समाचार पत्र भी मत पढ़ो अगर आपको भक्ति करनी है तो। प्रमुख स्वामी, उनका नाम है स्वामीनारायण संप्रदाय के। मुझे उनके एक खास शिष्य, एक वकील महोदय थे, वकील हैं और समाचार नहीं देखते हैं, अखबार नहीं पढ़ते हैं। नहीं तो वकील आदमी तो सुबह रोज पहले अखबार ही पढ़े कहाँ क्या हुआ और समाचार देखे, उसको ज़रूरत पड़ती है। पर बोले मैं नहीं पढ़ता हूँ और मेरा काम अच्छा चल रहा है क्योंकि मैंने मेरे गुरु की बात मानी है और गुरु की बात माने उसको घाटा हो ही नहीं सकता, और गुरु की बात पर भरोसा ना हो उसको जरूर हो सकता है। पार्वती जी का वचन है, गुरु के वचन प्रतीति न जेही, स्वप्ने सुगम न सुख सिद्धिते ही। तो जीवन ईश्वर के हाथ में है, पर जीवन को ढोंग से नहीं ढंग से जीना ये हर मानव के हाथ में है। इंसान ढोंग से भी जी सकता है, दिखावे से भी जी सकता है, सहजता से भी जी सकता है। कपड़े फैशन के पहनकर, दिखावटी कपड़े पहनकर भी जी सकता है और सादगी के पहनकर भी जी सकता है। इंसान के हाथ में है। स्वतंत्रता भगवान ने दी है, कौन कितना उस स्वतंत्रता को सुरक्षित रखता है ये इंसान के हाथ में है। जो जितना उस स्वतंत्रता को सुरक्षित रखेगा वो उतना उनकी कृपा का भाजन बनेगा, उसका भजन स्वाभाविक होगा, करना नहीं पड़ेगा।